So hey guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty 50 और bank Nifty के ऊपर मंडे के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे nifty 50 और bank Nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। समटाइम्स ट्रैवल के वीडियोस भी अपलोड करती हूँ और जब कोई भी टाइम मिलता है तब मैं एक एजुकेशन पर्पस में या फिर किसी स्टॉक को लेके वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और जिन्होंने अभी तक Channel Membership ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ जल्दी से Channel Membership ज्वाइन कर लो। Channel Membership ज्वाइन करने के बाद आपको उसके बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, आपको एक्स्ट्रा वीडियोस मिलेंगे कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर, Option Chain Analysis के ऊपर। इसके साथ साथ आपको एक्सपायरी के लिए एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट और स्ट्रेटेजी वीडियोस में मिलते रहेंगे और आपको स्टॉक रिकमेंडेशंस भी टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे कम्युनिटी में। और इसके साथ साथ आपको एक्स्ट्रा गाइडेंस मिलेगा, आपके कमेंट्स का अर्ली रिप्लाई मिलेगा। तो ये जो सारी चीज़ें हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपको मेंबरशिप में ही मिल सकती है, तो इसके लिए आपको मेंबरशिप ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दी है। वही अगर आप देखोगे तो यूट्यूब के सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहां से भी आप Channel Membership ज्वाइन कर सकते हो। तो जल्दी से Channel Membership ज्वाइन कर लो। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो nifty 50 के साथ। तो Nifty की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो Nifty की आज की क्लोजिंग आई है 9251 के पास और bank Nifty की क्लोजिंग आई है 19,352 के पास। सो देखिए, Nifty fluctuated around 150 points in another day of volatile trades, tracking uncertainty in the markets. So gains were led by Reliance, which succeeded in another round of fundraising even in this adver-, adverse scenario. So global market trends were also positive following attempts to diffuse tensions around the US-China trade talks. While the earnings season has been lackluster, markets seem to be waiting announcements of a stimulus package from the government. So since last few cases have been rising in the country, so it creates a negative sentiments in the market as India has crossed 50K mark. At present level, index has strong resistance at 9450 level और downside के लिए अगर support zone देखें तो 9130 and 100 strong support zone है फिलहाल nifty 50 के लिए। सो, अभी मेरे सामने Nifty का one day candlestick pattern chart है और डेली चार्ट के ऊपर Nifty ने एक बेरिश कैंडल फॉर्म की है। वही अगर हम लोग वीकली चार्ट देखें nifty 50 का, तो वीकली चार्ट के ऊपर भी Nifty ने एक रेड कलर की कैंडल फॉर्म की है, एक बेरिश कैंडल फॉर्म की है। तो Nifty के लिए आगे आने वाले सेशंस के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे ये हम लोग बाद में देखते हैं। पहले हम लोग Nifty की Option Chain डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी मेरे सामने Nifty की फोर्टीन्थ मई की एक्सपायरी की Option Chain है और Nifty की आज की क्लोजिंग आई है 9251 के पास। सो कॉल साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो कॉल साइड में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें खड़ा दिखाई दे रहा है वो है 17 लैक्स का, जो कि है 9500 के लेवल के ऊपर। सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 16 लैक्स का, जो कि है 10,000 के लेवल के ऊपर। वही कॉल साइड में अगर हम लोग देखें आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग कहाँ पे हुई है, तो कॉल साइड में आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हमें देखने को मिली है नाइन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड की, जो कि है 9500 के लेवल के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हुई है एट लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड की, जो कि है 10,000 के लेवल के ऊपर। तो अभी देखिए Nifty के लिए अगर हम लोग रेजिस्टेंस की बात करें तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ कहाँ पे खड़ा है, 9500 और 10,000 के लेवल के ऊपर, और वहीं पे हमें सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की आज एडिंग भी देखने को मिल रही है। तो इसका क्या मतलब है कि Nifty के लिए जो फर्स्ट रेजिस्टेंस जोन रहेगा वो रहेगा 9500 का एक हडल जोन रहेगा। अगर ये पार होता है, इसके ऊपर Nifty सस्टेन हो जाता है, तो यहाँ से धीरे धीरे करके हमें Nifty जो है वो फिर से 10,000 के पास जाता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर 9500 का हडल पार कर लेता है Nifty, इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, सस्टेन हो जाता है, तो ही 10,000 तक के लेवल्स हम लोग Nifty के अंदर देख सकते हैं। वही अगर हम लोग देखें तो नाइन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड की सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हुई है। तो इसका मतलब है कि इतने लोगों को ये लग रहा है कि Nifty यहाँ तक जरूर पहुंच सकता है, लेकिन इसके ऊपर नहीं जा सकता। तो यहाँ पे इसीलिए हमें सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग देखने को मिल रही है। तो Nifty के लिए रेजिस्टेंस रहेगा फर्स्ट 9500 का लेवल और इसके बाद में 10,000 का लेवल। वही सपोर्ट की अगर हम लोग बात करें तो पुट साइड में देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे खड़ा है, तो पुट साइड में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है वो है 12 लाख का, जो कि है 9000 के लेवल के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो है नाइन लाख थर्टीन थाउजेंड का, जो कि है 8500 के लेवल के ऊपर। वही सबसे ज्यादा आज कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग पुट साइड में कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हमें देखने को मिली है 3 लाख की, जो कि है 9100 के लेवल के ऊपर। तो देखिए मैंने स्टार्टिंग में ही आपसे कहा कि Nifty के लिए डाउन साइड के लिए 9100 एंड 130 क्रूशियल सपोर्ट जोन है। और अभी अगर हम लोग देखें पुट साइड में तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो बना हुआ है 9000 के लेवल के ऊपर, और सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग पुट साइड में हमें देखने को मिली है 9100 के लेवल के ऊपर। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट जोन है, क्रूशियल सपोर्ट जोन है nifty 50 के लिए, वो रहेगा 9000 से लेके 9000।
100 का जोन। और अगर ये जोन Nifty तोड़ देता है तो डाउन साइड के लिए Nifty हमें 8500 तक गिरता हुआ फिर दिखाई दे सकता है। तो Nifty के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है फर्स्ट 9000 और 9100 का लेवल, और इसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 8500 का लेवल। सो nifty 50 के लिए हमने ऑप्शन डेटा से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स तो देख लिए हैं। तो अभी चलिए चलते हैं हम लोग चार्ट के ऊपर nifty 50 के। सो, अभी मेरे सामने Nifty का one day candlestick pattern chart है और Nifty की आज की क्लोजिंग आई है 9251 के पास। सो, देखिए domestic factors of cases, virus cases and disappointing earnings will continue to weigh on the sentiments ahead. So in such scenario, sustainability at higher levels seems difficult. We suggest maintaining extra cautious on stock selections and focus more on position management aspects. So यहाँ पे अगर हम लोग देखें सपोर्ट nifty 50 के लिए कहाँ कहाँ पे है, तो देखिए फर्स्ट जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है यहाँ से वो Nifty के लिए है 9230 का लेवल और इसके बाद में 9170 का लेवल। और अगर ये सपोर्ट टूटते हैं तो डाउन साइड के लिए हमें जो करेक्शन देखने को मिलेगा Nifty के अंदर वो 8900 तक रहेगा। और अगर 8900 टूटता है तो यहाँ से और ज्यादा डाउन साइड के लिए 8700 और 500 तक Nifty हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। वही अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस की अगर हम लोग बात करें तो 9400, 450 ये फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा और इसके बाद में जो सेकंड रेजिस्टेंस लेवल रहेगा वो रहेगा 9550 और 600 का लेवल। सो ये nifty 50 के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं। मैं एक बार फिर से आपको रिपीट कर देती हूँ। फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 9230 का और इसके बाद में 9170 का। अगर ये दोनों सपोर्ट टूटते हैं तो डाउन साइड के लिए 8900 तक का करेक्शन हम लोग देख सकते हैं nifty 50 के अंदर। वही अपसाइड के लिए फर्स्ट जो रेजिस्टेंस लेवल रहेगा वो रहेगा 9400 एंड 450 का लेवल और इसके बाद में जो सेकंड रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा 9550 और 600 का लेवल। ये nifty 50 के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर जरूर मार्क करनी चाहिए ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त हेल्पफुल हो सके। वही अगर हम देखें आज nifty 50 के अंदर हमें क्या देखने को मिला, सो Nifty ने फिलहाल डेली चार्ट के ऊपर एक बेरिश कैंडल फॉर्म की है। तो आज Nifty ने ओपनिंग की थी 9376 के पास, इंट्राडे हाई किया था 9382 के पास, इंट्राडे लो किया था 9238 के पास और अभी फिलहाल क्लोजिंग दी है 9251 के पास। तो आज Nifty हमें 9230 के सपोर्ट को रिस्पेक्ट करता हुआ दिखाई दिया था। अभी नेक्स्ट सेशन में भी ये देखना इंपॉर्टेंट है कि 230 के सपोर्ट को Nifty रिस्पेक्ट करता है कि नहीं करता है और अगर 400, 450 के ऊपर टिक जाता है तो ये तो और ज़्यादा अच्छी बात रहेगी क्योंकि यहाँ से फिर हम लोग 9600 तक की रैली जो है वो nifty 50 के अंदर फिर देख सकते हैं। सो Nifty के लिए मैंने अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स जो है वो आपको बता दिए हैं। अभी हम लोग चलते हैं bank Nifty के ऊपर। सो bank Nifty की 14th मई की एक्सपायरी की ऑप्शन चेन है मेरे सामने और आज bank Nifty की क्लोजिंग आई है 19,352 के पास। तो देखिए आज nifty bank फिर से 19,500 के नीचे पहुंच चुका है और क्लोजिंग बेसिस के ऊपर फिलहाल 19,500 के लेवल को भी nifty bank ने तोड़ दिया है। तो 20,000 और 20,500 का रेजिस्टेंस जो मैंने आपको बताया था, जब तक इसके नीचे चल रहा है तब तक हमें nifty bank 18,000 से लेके 20,000 के बीच में फंसा हुआ दिखाई दे सकता है। अभी अगर 19,000 का लेवल टूटता है तो nifty bank हमें डाउन साइड के लिए 18,000 के लेवल्स तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो फिलहाल हम लोग देख लेते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ पे बने हुए हैं nifty bank के लिए। तो कॉल साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो कॉल साइड में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें खड़ा दिखाई दे रहा है वो है 4,13,000 का, जो कि है 21,000 के लेवल के ऊपर। सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो है 3,77,000 का, जो कि है 20,000 के लेवल के ऊपर। वही अगर हम लोग देखें सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हमें कहाँ पे दिखाई दे रही है, तो सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हुई है 22,000 के लेवल के ऊपर और सेकेंड हाईएस्ट हुई है 20,500 के ऊपर, 2,20,000 की। तो अभी देखिए रेजिस्टेंस जोन nifty bank के लिए फिक्स्ड है 20,000 से लेके 20,500 के ऊपर। जब तक इसके ऊपर nifty bank नहीं जाता है अपसाइड के कोई भी चांसेस नहीं है nifty bank के। और अगर इसके नीचे ही रहा, 20,000 के नीचे ही रहा, तो न-, एक 19,000 से लेके 20,000 के बीच में ही nifty bank और एक से दो सेशन के लिए फंस सकता है। और अगर 20,000 रिक्लेम नहीं किया तो डाउन साइड के लिए 19,000 का लेवल तोड़ के 18,000 के पास nifty bank हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो nifty bank के लिए रेजिस्टेंस 20,000 और 20,500 का जोन है। अगर ये पार होता है तो अपसाइड के लिए सेकेंड रेजिस्टेंस रहेगा 21,000 का लेवल और उसके बाद में 22,000 का लेवल। सो nifty bank के लिए रेजिस्टेंस तो मैंने बता दिए हैं, सपोर्ट कहाँ कहाँ पे बने हुए हैं ये देख लेते हैं। तो पुट साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो पुट साइड में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है वो है 3,18,000 का, जो कि है 18,000 के लेवल के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 2,81,000 का, जो कि है 19,000 के लेवल के ऊपर। वही सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग कहाँ पे हुई है आज पुट साइड में, तो आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग जो हुई है वो भी हुई है 19,000 और 18,000 के ऊपर। तो अभी देखिए सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो 18,000 के लेवल के ऊपर बना हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि अभी इतने लोगों को लग रहा है कि nifty bank जो है वो डाउन साइड के लिए फिसल सकता है, लेकिन 18,000 का मार्क नहीं तोड़ेगा। तो जैसे मैंने आपको कहा, जब तक 20,000 क्लियर नहीं होता है डाउन साइड के लिए 18,000 के चांसेस nifty bank के बने हुए हैं, अगर 19,000 का सपोर्ट टूटता है तो। सो nifty bank के लिए दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, फर्स्ट 19,000 का लेवल और इसके बाद में 18,000 का लेवल। ये डाउन साइड के लिए इस ऑप्शन डेटा के ऊपर से nifty bank के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल से। तो अभी हम लोग चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty bank के। सो अभी मेरे सामने nifty bank का one day candlestick pattern chart है और nifty bank की आज की क्लोजिंग आई है 19,352 के पास। सो देखिए अभी nifty bank ने आज क्या क्या किया। सो nifty bank ने आज ओपनिंग की थी 19,844 के पास, इंट्राडे हाई किया था 19,969 के पास, इंट्राडे लो किया था 19,285 के पास और अभी क्लोजिंग दी है 19,352 के पास। सो क्लोजिंग बेसिस के ऊपर फिलहाल nifty bank ने 19,300 का सपोर्ट होल्ड रखा हुआ है, तो ये थोड़ी अच्छी बात है। लेकिन अभी भी अपसाइड के लिए जब तक 19,850 पार नहीं होता है तब तक nifty bank 20,000 और 20,500 का लेवल क्लियर नहीं कर सकता। अगर 19,850 के ऊपर सस्टेन हो जाता है, एक क्लोजिंग भी मिल जाती है, तो यहाँ से हम लोग 20,300 और 500 तक के लेवल्स nifty bank के अंदर डेफिनेटली फिर देख सकते हैं। सो यहाँ से देखिए nifty bank के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे। यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है nifty bank के लिए वो रहेगा 19,300 का लेवल, इसके बाद में 19,000 का लेवल और इसके बाद में 18,850 का लेवल। ये डाउन साइड के लिए nifty bank के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स है। वही अपसाइड की अगर हम लोग बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 19,850 का लेवल, इसके बाद में 20,180 का लेवल और इसके बाद में 20,500 का लेवल। ये nifty bank के लिए फिर अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर जरूर मार्क करने चाहिए ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आंसर कर दूंगी। कमेंट्स में पूछ लिया करो या फिर मुझे मेल कर दो, मैं वहां पे आपके क्वेरी सॉल्व कर दूंगी। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए।
वही अगर आपने मुझे अभी तक टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम चैनल की लिंक आपसे प्रोवाइड कर दी है। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.